चलिए गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये आपका सेकंड पार्ट है और इसका फर्स्ट पार्ट हमने पढ़ा था सुकरात का, चैप्टर फोर है। तो सुकरात के बारे में हमने पढ़ा था कि सुकरात किस तरीके से अथेंस में इनका जन्म हुआ। उनके फादर एक बहुत ही गरीब थे और स्टोन कटर का काम करते थे, तो वो बहुत ही गरीब परिवार से संबंध रखते थे। और फिर जैसे जैसे वो बड़े हुए वो अथेंस में घूमने जाते थे, मार्केट में जगह जगह खड़े हो जाते थे, लोगों से बात करते थे, लोगों को सिखाते थे कि लोगों को प्रश्न पूछना और जवाब देना आना चाहिए और क्या सही है और क्या गलत है ये सब कुछ सीखना चाहिए। और उन लोग उनको बहुत प्यार करने लगे, लोग उनका इंतज़ार करने लगे और बहुत सारे लोग उनको फॉलो करने लगे, उनके शिष्य बन गए। उनके शिष्यों में से एक शिष्य था जिसका नाम था प्लेटो, वो भी बाद में चल के सुकरात की तरह ही बहुत पॉपुलर हो गए। तो ये था अब तक का चैप्टर, सेकंड पार्ट हम पढ़ने जा रहे हैं, चलिए शुरू करते हैं। बट आल्दो, परंतु यद्यपि, many people loved the old man, अनेक लोग बूढ़े व्यक्ति को प्यार करते थे, and delighted in his wisdom, और उसके राज्य में खुश थे। There were some who did not approve of him, लेकिन वहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी थे जो उसे उससे मतलब संबंध नहीं रखते थे या उससे सहमत नहीं थे। ही थॉट उसने ही टॉट उसने सिखाया दैट की उसने सिखाया कि man's own mind influenced his conduct more than the gods. उसने सिखाया कि मनुष्य अपना दिमाग, मनुष्य का अपना दिमाग इन्फ्लुएंस्ड his conduct, अपने कार्यों से बहुत ही uh, विद्वान बड़ा बना सकता है, मोर देन the gods, देवी देवताओं से भी ज़्यादा। This seemed to some people a new and wicked idea. यह सुनकर कुछ लोगों के दिमाग में बहुत ही खतरनाक और नई योजनाएं आई। He said, उसने कहा, that there were higher and nobler deeds than making sacrifices to Athens and other gods of Greece. उसने लोगों से कहा कि दैट की there were higher और अधिक महान और बड़ी चीज़ें हैं uh, कार्य करने के लिए, then making sacrifices, कि अपने आप को बलिदान करने की अपेक्षा, टू अथेंस, अथेंस के लिए, and other gods of Greece, और ग्रीस के दूसरे देवी देवताओं के लिए। एंड और मैनी पीपल थॉट, अनेक लोगों ने सोचा, that he was leading the young astray. अनेक लोगों ने सोचा कि यह व्यक्ति जो है, जो यंग एस्ट्रे है, नवयुवक है, उनको बिगाड़ रहा है, उनको भटका रहा है। क्वेश्चनिंग, प्रश्न पूछ पूछकर, all that they had been, all सारे, दैट की they had been taught to believe and filling their minds with doubt. और उन सबको ये सिखा रहा है यह विश्वास करना, और उनके दिमाग को जो है शक से भर रहा है। The man who were governing Athens summoned Socrates to appear before them.
To stand his trial. The man, उन लोगों ने who were governing, जो शासन कर रहे थे अथेंस के ऊपर, सुमोन सुकरात, सुकरात को बुलाया, टू अपीयर, उपस्थित होने के लिए, बिफोर देम, उनके सामने, टू स्टैंड his trial, अपना पक्ष रखने के लिए। His friends begged him to escape और to hide until the storm had blown over. उसके दोस्त उसके सामने गिड़गिड़ाए, बेग्ड गिड़गिड़ाना, हिम टू एस्केप, उसके सामने बचने के लिए कि तुम अभी बच जाओ, और टू हाइड, और या फिर कहीं छिप जाओ, अनटिल तब जब तक the storm had blown over, जब तक यह तूफान गुजर ना जाए। बट परंतु सुकरात वाज नो कावर्ड, सुकरात कायर नहीं थे। ही न्यू, वह जानते थे, दैट कि he had done nothing wrong, उसने कुछ भी गलत नहीं किया था, and he had only taught, उसने केवल वही सिखाया था, when he believe to be just, जिस पर उसको विश्वास था कि ये सही है, ट्रू सच है, एंड ऑनरेबल और सम्मानीय है। And so he went to the court, और इसलिए वह दरबार में चले गए। His clothes and उसके कपड़े एंड शूज उसके जूते वर डस्टी, धूल में सने हुए थे, एंड ट्रैवल स्टैंड और यात्रा की थकान थी। बट एवरीवन न्यू, परंतु हर कोई जानता था, that noble heart beat under the shabby garments, परंतु इस मैले कुचैले वस्त्रों के नीचे एक महान दिल धड़कता है, ये हर कोई जानता था। He made powerful he made a powerful dignified speech, उसने एक बहुत ही शक्तिशाली प्रभावशाली भाषण दिया। He told the Athenians, उसने अथेंस वासियों को बताया, that they would gain nothing by taking away the last few years of his life. उन्होंने अथेंस वासियों से कहा कि यदि वे उसके ज़िंदगी के, उसके जीवन के बचे हुए साल उससे छीन लेते हैं तो उनको कुछ नहीं मिलेगा। बट परंतु that he was willing to die many many deaths for what he believe to be right, परंतु वे अनेक मौतें मरने के लिए तैयार है उस कार्य के लिए जिस कार्य पर उसको विश्वास है कि ये कार्य सही है और सच है, तो उस काम के लिए वह कई मौत मर सकता है। नेक्स्ट पैराग्राफ में द जजेस लिसन्ड टू हिम, जो जज थे उन्होंने उसकी बात सुनी, क्वेश्चन हिम, उससे प्रश्न पूछे, and condemned him to death, और उसे मृत्युदंड दे दिया। The old man, बूढ़ा व्यक्ति, मेड नो कंप्लेंट, उसने कोई शिकायत नहीं की। He leaned on his stick, वे अपनी छड़ी पर झुका रहा। Looking round the crowded court room, और उस चारों तरफ देखने लगा उस भीड़ से भरे हुए कोर्ट रूम में जो लोगों से भरा हुआ था दरबार में। Plato and his other pupils were there in the court all the time. Plato और उसके दूसरे शिष्य हर समय दरबार में ही थे। No evil can happen to a good man, एक अच्छे व्यक्ति को कोई भी बुराई नष्ट नहीं कर सकती। No evil can happen to a good man, प्रभाव नहीं डाल सकती। He told, उसने बताया, दैम उन्हें, आइदर इन लाइफ और आफ्टर डेथ, या तो जीवन में या मृत्यु के बाद। मृत्यु के बाद। So be of good cheer, इसीलिए हमेशा खुश रहो। I have to go, मुझे जाना है। The hour of my departure has arrived, मेरे जाने का समय आ गया है। एंड we go our ways, और हम अपने अपने रास्ते चलते हैं। आई टू डाई, मैं मरने के लिए, एंड you to live, और तुम जीने के लिए। Then the soldiers came and took him away to prison, तब सिपाही आए और उसे जेल में ले गए। His wife followed with his three children, उसकी पत्नी अपने तीन बच्चों के साथ उसके पीछे पीछे चली। Many of his favourite pupils were also with him, उसके अनेक मनपसंद जो पसंदीदा शिष्य थे वे भी उसके साथ थे। फॉर ए लॉन्ग टाइम, लंबे समय तक, दे टॉक्ड टू हिम, उन्होंने उनसे उनसे बातें की। And he taught them many wise lessons which they treasured in their hearts, और सुकरात ने उन्हें अनेक बहुत ज्ञानपूर्वक पाठ सिखाए जिनको उनके शिष्यों ने अपने दिलों में उतार लिया। बट ऑल द टाइम, परंतु हर समय, his friends knew, उसके मित्र जानते थे, that Socrates would die soon, कि सुकरात जल्दी मर जाएगा। दे वर सैड, वे दुखी थे। For us, for us as Plato wrote, हमारे लिए जैसा कि प्लेटो ने लिखा कि फॉर अस हमारे लिए, he was like a father, वह एक पिता के समान थे, ऑफ होम जिसके लिए we were being bereaved, अब हम जिसके बिना अब हमें रहना पड़ेगा। And we were about to pass the rest of our lives as orphan, और हम जिसके बिना अब हम अपना जीवन अनाथों की तरह बिताएँगे। After the sun had set behind the top tree tops, सूरज के पेड़ों की चोटियों के पीछे छिपने के बाद, द जेलर केम, जेलर आए इन अंदर, एंड आस्क्ड सुकरात, और सुकरात से कहा, टू प्रिपेयर फॉर डेथ, मृत्यु के लिए तैयार होने के लिए, मरने के लिए तैयार हो जाओ। इन अथेंस, अथेंस में, when people were condemned to die, जब लोगों को मृत्युदंड दिया जाता था, they were given a cup of poison, उन्हें जहर का एक प्याला, एक कप दिया जाता था। सुकरात न्यू दिस, सुकरात यह जानता था। And he nodded to the jailer, और उसने जेलर के सामने सिर हिलाया। Who looked at him sadly saying, जो उसकी तरफ दुखी होकर देख रहा था और कह रहा था, यू सुकरात, सुकरात आप, when I know to be the noblest, जिसको मैं जानता हूँ कि तुम बहुत महान हो, एंड जेंटलेस्ट, और बहुत सज्जन हो, and best of all who ever came to this place, और उन सबसे अच्छे हो जो तुमसे पहले कभी यहाँ आए।
Will not be angry with me, मुझसे क्रोध मत होना, मुझ पर गुस्सा मत करना। When I ask you to drink the poison, जब मैं आपको जहर पीने के लिए कहूँ। For others and not I are the guilty cause, दूसरों की तरह मैं भी इस uh, दोष का, uh, मैं भी इसका दोषी नहीं हूँ। बस्टिंग इनटू टीयर्स, वह जोर जोर से रोने लगा। He went out, वह रोते हुए बाहर चला गया। And return with a cup of poison, और जहर का कप लेकर वापस आया। Next, may the gods prosper my journey from this to the other world, ईश्वर मेरी इस यात्रा को, इस, इस दुनिया से दूसरी दुनिया की यात्रा को सफल करे। सेड सुकरात, सुकरात ने कहा। And lifted the cup to his lips, और लिफ्टेड उठाया, द कप, कप को टू हिज लिप्स अपने होठों से लगा लिया। His pupils try to keep back their tears, उसके शिष्यों ने अपने आंसुओं को वापस छिपाने की कोशिश की। बट परंतु वन सोब्ड अलाउड, एक शिष्य जोर जोर से सुबकने लगा। And this distressed the others, और इस, इससे, अ, दूसरों, अ, यह आवाज़ दूसरों तक पहुँची। एंड सून द रूम, और जल्द ही सारा कमरा was filled with the sound of weeping, रोने की आवाज़ से भर गया। Socrates paused with the unfinished cup of poison in his hand. सुकरात, अ, आधा खत्म, आधा ज-, कप जहर लेकर, अ, जो आधा खत्म कर दिया था उसने, और जो जहर बचा उस प्याले को लेकर बीच में रुका अपने हाथों में लेकर। What is this strange noise, यह कैसी विचित्र आवाज़ है। ही आस्क, उसने पूछा। I have heard that a man should die in peace, मैंने सुना है कि एक व्यक्ति को शांतिपूर्वक मरना चाहिए। You must not cry, तुम्हें रोना नहीं चाहिए। बी साइलेंट, शांत हो जाओ। एंड हैव पेशेंस, और धैर्य रखो। You looked around, sorry, he looked around remembering, uh, something, उसने चारों ओर देखा, कुछ उसको याद आया। क्रीटो, क्रीटो की याद आई। He whispered to one of his, uh, pupils, वे अपने शिष्यों में से एक शिष्य के कान में उसने धीरे से कहा। Can you do me a favour, क्या तुम मेरा एक काम कर सकते हो। I owe a cock to a, to Asclepius, will you, will you pay the डेप्ट। मैं एक एस्कुलेपियस का, uh, उससे मैंने एक मुर्गा उधार लिया था जिसका मैं ऋणी हूँ, क्या तुम मेरा कर्जा उतार दोगे। कैन यू डू मी, ये हो चुका है। इट शैल बी पेड, इसका यह चुका दिया जाएगा। सैड क्रीटो, क्रीटो ने कहा। इज देयर एनीथिंग एल्स, क्या और कोई काम है। ही ही वेटेड, उसने इंतजार किया। But there was no answer, परंतु कोई जवाब नहीं मिला। For Socrates the greatest of all the Greeks was dead. सुकरात जो ग्रीक का सबसे महान व्यक्ति था अब मर चुका था। ये आपका सेकंड पार्ट यहाँ पे, अ, फिनिश होता है और यहाँ पर लेसन समाप्त होता है। तो स्टूडेंट्स उम्मीद है आप सबकी समझ में आया होगा। ये इसके वर्ड मीनिंग है, ये वर्ड मीनिंग आपको नोट डाउन करने हैं कॉपी में अच्छे से, और इसके जो क्वेश्चन आंसर है मैं आपको पीडीएफ के द्वारा भेजता हूँ। तब तक के लिए गुड डे।